इस फिल्म उद्योग को खड़ा करने वाली हस्तियों के संघर्ष से आज का भोजपुरी सिनेमा अवगत नहीं है। तभी तो हर दिन भोजपुरी फिल्मों में अश्लील शब्दों की बाढ़ आ गई है और दर्शक भी बड़े चाव से देख और सुन रहे हैं। कभी सिर्फ एक इलाके की भाषा मानी जाने वाली भोजपुरी अब पूरे देश में अपना जलवा बिखेर रही है। सोशल मीडिया से लेकर फिल्मी पर्दे तक इसकी धूम है, लेकिन आज के दौर में भोजपुरी फिल्मों के जिक्र के साथ ही एक शब्द जुड़ता है, अश्लीलता। इसमें कोई दो राय नहीं है कि आज के समय में भोजपुरी फिल्म जगत के कंटेंट पर कई सवालिया निशान हैं, लेकिन मौजूदा दौर के निर्माता और निर्देशकों ने भोजपुरी सिनेमा के इतिहास को शायद भुला दिया है। इस फिल्म उद्योग को खड़ा करने वाली हस्तियों के संघर्ष से आज का भोजपुरी सिनेमा अवगत नहीं है। तभी तो हर दिन भोजपुरी फिल्मों में अश्लील शब्दों की बाढ़ आ गई है और दर्शक भी बड़े चाव से देख और सुन रहे हैं। भोजपुरी सिनेमा में काम करने वाले लोगों को Nazir Hussain के संघर्ष को जानने की जरूरत है, जिन्होंने बिमल रॉय से भाषा बोली का समझौता नहीं किया और भोजपुरी इतिहास की पहली फिल्म बनाई, गंगा मैया तोहे पीयरी चढ़ीबो। उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा से सटे गाजीपुर के निवासी Nazir Hussain बिमल रॉय की फिल्म दो बीघा जमीन के लेखक थे। भोजपुरी माटी से लगाव के कारण जब उन्होंने पहली भोजपुरी फिल्म गंगा मैया तोहे पीयरी चढ़ीबो की पटकथा लिखी तो फिल्म बनाने के लिए बिमल राय के पास पहुंचे। बिमल रॉय को कहानी बहुत पसंद आई, लेकिन वो इसे हिंदी में बनाना चाहते थे। लेकिन नज़ीर साहब भोजपुरी में बुने सपने को हिंदी की वास्तविकता में नहीं ढालना चाहते थे। उन्होंने विमल रॉय के ऑफर को मना कर दिया। अगर उस दिन नज़ीर ने रॉय के साथ समझौता कर लिया होता तो जीके के सवाल में पहली भोजपुरी फिल्म की रिलीज की तारीख कुछ और होती। ऐसे हुई थी भोजपुरी सिनेमा की शुरुआत। आज़ादी के बाद बदलते देश में सिनेमा को लेकर भी कई बदलाव हुए। फिल्म शिक्षण संस्थानों की स्थापना हुई। लोग व्यक्तिगत स्तर भी सिनेमा जगत को संवारने में जुट गए। इसी दौरान भारत के पहले राष्ट्रपति डॉ राजेंद्र प्रसाद ने इस ओर एक सराहनीय कदम बढ़ाया। एक फिल्म समारोह के दौरान अपने संबोधन में भोजपुरी भाषी होने का दायित्व निभाते हुए उन्होंने भोजपुरी सिनेमा की दिशा में काम करने के लिए फिल्मकारों से कहा। दरअसल उन दिनों भोजपुरी फिल्में तो बनती नहीं थीं, मगर भोजपुरी भाषी लोग हिंदी सिनेमा में काम करते थे।
ऐसे में हिंदी फिल्मों में ही भोजपुरी का तड़का लगा दिया जाता था। उस दिन समारोह में बैठे भोजपुरी माटी के निवासी Nazir Hussain राजेंद्र प्रसाद के बाद से काफी प्रभावित हुए। समारोह में उन्होंने राष्ट्रपति को भरोसा दिलाते हुए अपनी मातृभाषा में कहा, डॉक्टर साहब समझी हम आजे से ई दिशा में काम करे शुरू कर देनी, रहुआ बस शुभकामना दी। इसके बाद ही नजीर ने गंगा मैया तोहे पीयरी चढ़ाईबो की पटकथा लिखी और यहीं से शुरू हुआ था भोजपुरी सिनेमा का पहला अध्याय। विमल रॉय के ऑफर को ठुकराने के बाद नजीर लंबे समय तक निर्माता की तलाश में भटकते रहे। उन्होंने तय कर लिया था कि वो भोजपुरी की पहली फिल्म बनाकर ही दम लेंगे। नजीर अपने साथी और सहयोगियों से कहते, फिल्मिया चाहे जहिया बनो, बाकी बनी त भोजपुरिया में। नजीर की तलाश जारी रही। मुंबई में कोई निर्माता मिला नहीं, कोई भी भोजपुरी पर पैसा लगाने के लिए तैयार नहीं था। अंत में कोयला व्यवसायी और सिनेमा हॉल मालिक विश्वनाथ प्रसाद शाहाबादी इस फिल्म में पैसा लगाने के लिए तैयार हुए। नजीर ने निर्देशन की कमान बनारस के रहने वाले कुंदन शाह को सौंपी। फिल्म के लिए एक लाख पचास हजार का बजट तय हुआ, लेकिन बनते बनते यह आंकड़ा पांच लाख को छू गया। मगर शाहाबादी ने पैसे की फिक्र नहीं की और फिल्म को पूरा किया। उन्नीस में पहली भोजपुरी फिल्म रिलीज हुई। उस दौर में इस फिल्म ने 80 लाख का कारोबार किया था। बनारस के ही कुमकुम और असीम ने इस फिल्म में मुख्य किरदार की भूमिका निभाई थी।